Delight IAS पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो कल UPSC Prelims एग्जामिनेशन 2024 कंप्लीट हो चुका है। आप लोगों में से बहुत सारे लोगों के मैसेज इस चीज़ को लेकर आए कि सर इस पेपर का Complete Discussion जो है एक बार हो जाए तो ज़्यादा बेहतर आप लोगों के लिए रहेगा। तो उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए Complete Discussion की ये वीडियो है। कोशिश ये की जाएगी कि सारे क्वेश्चन डिस्कस कर लिए जाएं, फिर भी अगर कुछ क्वेश्चन रह गए तो हम लोग इसको पार्ट सेकंड में भी कर लेंगे अगर वीडियो की लेंथ बहुत ज़्यादा लंबी नहीं हुई। कौन सी चीज़ों पर फोकस किया गया है पेपर को लेकर, आज क्या चीज़ें हैं, क्या बातें हैं, वो सारी चीज़ों को लेकर हम लोग चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले तो आप एक चीज़ देखो, जो कल मैंने बताया था कि लगभग लगभग 18 के आसपास क्वेश्चन जो है वो पॉलिटी से पूछे गए हैं, ठीक है। और इकॉनमी से वही 15 से 18 का रेशियो रहा है, हिस्ट्री 10 से 12 के बीच में रहा है, साइंस टेक वही 10 से 12 के बीच में रहा है, ज्योग्राफी एनवायरनमेंट मिलाकर लगभग 30 के आसपास सवाल पूछे गए हैं। और यूपीएससी ने करंट अफेयर पर बहुत अच्छा खासा फोकस किया है, ठीक है। और वही चीज़ जो है 36 महीनों का करंट अफेयर फिर से इंपॉर्टेंट रहा है। कई बार बोल चुका हूँ कि लेटेस्ट करंट अफेयर उतना इंपॉर्टेंट कई बार नहीं भी होता है, लेकिन अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो 2-3 साल का करंट अफेयर अच्छे से पढ़ें। अच्छा, पेपर को लेकर मुझसे अगर आज आप पूछेंगे तो जो अभी तक बच्चों के बारे में मैं पढ़ पाया हूँ या जान पाया हूँ, मैसेजेस आए हैं या पूरे पेपर को मैंने बहुत अच्छे से देखा है। कल थोड़ा समय के चलते जल्दी जल्दी चीज़ें हुई थी, लेकिन आज मैंने बहुत ही गहराई में इस पेपर को देखा है। तो उसके अकॉर्डिंग मैं आपको एक चीज़ कहना चाहूँगा, ये पेपर ईजी नहीं था, ये पेपर मॉडरेट नहीं था, ये पेपर डिफिकल्ट था। अब आप कहोगे कि सर कल से तो कुछ और सुन रहे हैं, मतलब जो यूट्यूब पे चल रहा होगा, यहाँ पे आप कैसे कह रहे हैं। आप इस पूरे पेपर को अटेम्प्ट करने का प्रयास करिएगा, आपको सारे आंसर्स खुद ब खुद मिल जाएंगे। बहुत ही ट्रिकी क्वेश्चंस हैं, बहुत ही माइन्यूट ऑप्शंस बनाए गए हैं। सिर्फ पॉलिटी को अगर छोड़ दें तो बाकी सब्जेक्ट में यूपीएससी अच्छा खासा गहराई में जाके सवाल पूछा है। दूसरी चीज़ ये है कि फैक्चुअल क्वेश्चन पूछे गए हैं, यूपीएससी पूछता नहीं है। पेयर्स के क्वेश्चन उम्मीद थी ज़्यादा आएंगे बट ज़्यादा आए नहीं हैं, है ना। ज़्यादातर यूपीएससी ने पेपर तो पूछने का नज़रिया वही रखा है, है ना, लेकिन दिक्कत ये की है कि ऑप्शंस जो बनाए हैं वो काफ़ी काफ़ी ट्रिकी ऑप्शंस हैं। और कुछ एसएससी लेवल के सवाल भी, जैसे ब्रिगेडियर रैंक को लेकर जो चीज़ें पूछी गई हैं, फैक्ट सीधे सीधे किताब यूपीएससी नहीं पूछता था वो पूछ ली गई है। इस तरह की चीज़ें यूपीएससी ने की है। तो नए एक्सपेरिमेंट हो सकते हैं यूपीएससी के, है ना। स्पोर्ट्स इस बार नहीं दिखा है, जबकि पिछले 2 सालों में स्पोर्ट्स देखा जा रहा था। तो कुछ नया यूपीएससी करने का प्रयास कर रहा है, क्या चाहता है वो उसको अभी समझना उतना आसान नहीं है। जल्दी से हम लोग क्वेश्चंस देखते हैं, क्योंकि वही आप लोगों की सबसे बड़ी अभी के लिए आपके मन की इच्छा है। देखो इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं, पहला स्टेटमेंट एकदम ठीक है। देखो हम लोग एक एक क्वेश्चन पे बहुत लंबा समय लगाएंगे तो वीडियो लंबी हो जाएगी, जल्दी से देखते चलेंगे। जिन जिन चीज़ों को हम लोग टू the point देख सकते हैं उसको ऐसे ही देखेंगे, है ना। सबसे पहले देखो आप, अस्थिरता और बिगड़ती असुरक्षा के चलते पिछले साल भी सवाल पूछा था, साहिल क्षेत्र है ऐसा ही, ठीक है। कल भी मैंने बताया था माली वाला जो क्षेत्र है, नाइजर, नाइजीरिया, सूडान, ये वाला क्षेत्र अगर आप चार्ट वाला देखेंगे तो आपको देखेगा कि इन क्षेत्रों में ऐसी चीज़ें देखने को मिली हैं। तो इसका तो आंसर ए है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है।
दूसरा ये है कि यूपीएससी ने स्टेटमेंट पूछा है कि सेब आयात नहीं करते हैं हम अमेरिका से, ऐसा कुछ नहीं है, अच्छा खासा हम आयात करते हैं। और दूसरा स्टेटमेंट एकदम ठीक है कि अगर सक्षम प्राधिकारी के अनुमोदन के बिना, अगर मैं ये कह रहा हूँ कि सेकंड पढ़ो भी मत, अगर एक गलत हो चुका है ना तो आप यहाँ पे देखो एक सही नहीं है, एक ही ऑप्शन ऐसा है, दूसरा पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, कॉमन सेंस से चलना है। ये मैंने कल भी आपके सामने डिस्कस किया था। यहाँ पे देखेंगे कल वीडियो करप्ट हो गई थी इसलिए दोबारा से इस वीडियो को बनाया गया है। आप देखें जल्दी से, लोकसभा के अध्यक्ष के संदर्भ में क्या कथन है, वह पीठासीन नहीं होगा, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट एकदम ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। पूछा है सही कौन कौन से हैं, तो केवल एक इसमें सही दिखेगा, उसे बोलने का अधिकार नहीं होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप दो काट देते हो ना तो तीनों ऑप्शन कट जाते हैं, बाकी देखने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ें आप देख सकते हो। अच्छा देखो यहाँ पे ना ये कुछ ऑप्शंस बच्चों ने भेजे थे, है ना, मेंटोरशिप प्रोग्राम के कुछ हैं, ये सीधे सीधे क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी पूछ रखे हैं, आप रुक के इस वीडियो को देख लेना। यहाँ पे देखेंगे वो पीठासीन नहीं होगा, सेम टू सेम सवाल मैंने ऐसा पूछा है, ठीक है। अध्यक्ष को हटाने का विचाराधीन है तो क्या वो पीठासीन होगा या वो लोकसभा में बोल सकता है, कार्रवाई में भाग ले सकता है, मत देने का, सेम ऑप्शन बनाए हैं, चारों के चारों ऑप्शन आप चाहो तो देख सकते हो। यूपीएससी ने सही वाला पूछा था उस तरीके से, और इसमें मैंने पूछा होगा क्या क्या चीज़ें वो कर सकता है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे देखो ये वाला सवाल, लोकसभा में लंबित कोई विधेयक अगर उसके विघटन हो जाने पर व्यक्तिगत हो जाता है, ये बिल्कुल ठीक बात है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है। लोकसभा द्वारा पारित राज्यसभा में लंबित कोई विधेयक लोकसभा के विघटन हो जाने पर खत्म हो जाएगा, ये भी बात सही है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, है ना। संयुक्त सदन अगर अगर दोनों सदनों से पारित हो चुका है ना कोई बिल और यूपीएससी राष्ट्रपति ने संयुक्त सेशन बुला रखा है तो वो खत्म नहीं होगा, है ना। तो इसमें एक और दो बिल्कुल सही हो जाएंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं। ये भी सेम टू सेम सवाल आप यहाँ पे देख सकते हो। कुछ प्रूफ मैंने लगा दिए हैं, हालांकि एक अलग से वीडियो हम इसको लेकर बना देंगे। एक तो क्या है, हम थोड़ा घर हैं तो चीज़ें हमारे पास उतनी अवेलेबल नहीं है, जितना हो पाया चीज़ें मैंने यहाँ पे कर दी हैं, आप रोक के वीडियो को ये सब चीज़ें देख लेना। यहाँ पे देखेंगे राष्ट्रपति के संसद के संदर्भ में क्या क्या चीज़ें हैं, तो भारत के राष्ट्रपति द्वारा किसी सदन के सत्रावसान के लिए मंत्रिपरिषद के परामर्श की आवश्यकता नहीं है। ऐसा हो सकता है क्या? अपनी मर्जी से सत्रावसान करेगा क्या यूपीएससी राष्ट्रपति? इतना है, इतनी पावर दे देंगे उसको, ऐसा कुछ नहीं है। तो तीसरा देखोगे तो अगर आप एक एक काट दो यहाँ पे तो दो ऑप्शन तो कट गए, दोनों में, बाकी दोनों में तीन है, तो तीसरे को तो देखने की भी जरूरत नहीं है। सदन का सत्रावसान सामान्यतः सदन के अनिश्चित काल के लिए स्थगित होने के पश्चात किया जाता है, किंतु भारत के राष्ट्रपति द्वारा उस सदन का सत्रावसान करने पर कोई वर्जन नहीं है। ये बिल्कुल ठीक स्टेटमेंट है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। तो दो से तो दो और तीन स्टेटमेंट जो है आपका सही यहाँ पे होगा। इंग्लिश में पढ़ेंगे थोड़ा इजी तरीके से समझ में आएगा। यूपीएससी ने हिंदी में थोड़ी तकनीकी शब्दावली का इस्तेमाल किया है। यहाँ पे देखेंगे कुछ और देखने की जरूरत ही नहीं है। 2040 देखो आप कितनी बार करंट अफेयर में बता चुका हूँ, 2050 2050। तो अगर यहाँ पे देखोगे सेकंड स्टेटमेंट गलत हो गया, पहला कथन एक बार सही है तो सेकंड जो है कट जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। यहाँ पे देखेंगे वेनेजुएला ने रिकवरी की है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी अभी नहीं कर पा रहा है वो। और दूसरा यहाँ पे अच्छे खासे तेल भंडार हैं, ये भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। इसने कई देशों को क्रॉस कर लिया है, बहुत सारा तेल है इसके पास, वेनेजुएला के पास, लेकिन उसका दोहन नहीं कर पा रहा है क्योंकि वहाँ पे सिचुएशन जो है इन्फ्लेशन को लेकर काफ़ी खराब है। तो एक गलत हो गया। अगर यहाँ पे आप देखेंगे फिर से दूसरा देखने की भी जरूरत नहीं।
ठीक है। यहाँ पे आओ, डिजिटल इंडिया वाला ये ये एकदम तीनों के तीनों स्टेटमेंट ठीक है, आप लोग पढ़ लीजिएगा इसको, है ना, डिस्कस करने में काफ़ी लंबा समय जाएगा, जल्दी से इसको तीनों स्टेटमेंट आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। अच्छा, मातृत्व अभियान को लेकर पीएम सुरक्षित मातृत्व अभियान कुछ नहीं है, 9 तारीख को, हर महीने की 9 तारीख को जो जो प्रेग्नेंट लेडी हो सकती है वो किसी भी डॉक्टर को दिखा सकती है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पे देखेंगे थोड़ा सा कि इसके अंदर जो है प्रसव मतलब डिलीवरी के बाद पोस्ट डिलीवरी भी छः महीने की सुविधा रहेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। छः महीने के लिए इतना नहीं मतलब आपको बेनिफिट मिलेगा, तो एक यहाँ पे कट जाएगा। दूसरा स्टेटमेंट एकदम यहाँ पे ठीक है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप दिखा सकते हो नज़दीकी सरकारी स्वास्थ्य सुविधा केंद्रों में भी। यहाँ पे देखेंगे पीएम वाला जो है श्रम योगी मानधन योजना, थोड़ा सा पीडीएफ अगर आप देखेंगे जो क्वेश्चंस हैं वो आपको देखने में होगा, लेकिन आपने ऑलरेडी पेपर देख लिया होगा। मेरा इंटेंशन आपको वो नहीं है, मेरा इंटेंशन कुछ कुछ सवाल आपको ये बताना है कि कैसे आप कॉमन सेंस से सही कर सकते हो इसको, इसलिए मैं पेपर को पूरा डिस्कस कर रहा हूँ आपके साथ। यहाँ पे देखो ये फैक्चुअल है, इक्कीस से चालीस नहीं है, यहाँ पे अठारह से चालीस, ठीक है। और ये इस तरह की कई स्कीम बनी है तो वहां से तो अब आपको याद रहना चाहिए। तो ये 18 से 40 होगा इसमें। और इसमें लास्ट में अगर आप देखेंगे पारिवारिक पेंशन पति पत्नी और अविवाहित, नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल सिर्फ स्पाइस स्पाउज के लिए रहेगा ये। तो एक और चार अगर आप यहाँ पे काट दोगे तो आपके दो और तीन आंसर यहाँ पे निकल के सामने आएंगे, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं। नारी शक्ति देखो एक ही सवाल है यूपीएससी में जो मुझे लग रहा है, एक आध सवाल और भी हो सकता है जिसमें दिक्कत है, सवाल डिलीट हो सकता है, वो है फ्लाइंग फॉक्स वाला, है ना। हम लोग जब सवाल आएगा तो डिस्कस कर लेंगे क्या प्रॉब्लम है उसमें। जल्दी से यहाँ पे देखेंगे, देखो इसमें जो पहला वाला है ना कि अठारहवीं लोकसभा से प्रभावी, ऐसा कुछ भी नहीं, ठीक है। पंद्रह वर्षों के लिए रहेगा, अनुसूचित जातियों के लिए, ये भी, ये दोनों स्टेटमेंट ठीक है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन फर्स्ट वाला जो है वो चीज़ें नहीं है। मैं यहाँ पे देखो, ये मैंने क्लास में भी करवा रखा है बच्चों को, ठीक है। तो यहाँ पे भी कहीं पे भी लिखा हुआ नहीं है कि कब से लागू होंगे, कौन कौन सी चीज़ें, इस तरह की बात नहीं। दूसरा अभ्यास मित्र शक्ति, यूपीएससी ने पिछले तीन चार सालों में अभ्यास नहीं पूछे थे, तो अब फिर से जो है मैं कहता रहता था कि अभ्यास पढ़ लो क्योंकि सवाल पूछ लेता है, और ये श्रीलंका के साथ है, बाकी सब ठीक है, सिर्फ श्रीलंका वाला यहाँ पे बांग्लादेश की जगह श्रीलंका आएगा, बाकी दो तीन चार स्टेटमेंट ठीक है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ पे देखो ये मैंने आपको दिखा दिया है प्रूफ टाइप कुछ प्रतिषेध, ये तो बता बता के थक चुका हूँ एनसीईआरटी में, है ना, जितनी भी क्लासेस हुई हैं जितना, और जो मेंटोरशिप वाले बच्चे हैं वो तो उनके लिए तो हलवा रहा है पेपर, उनको ज़्यादा दिक्कत नहीं है। यहाँ पे देखो आप, ठीक है, निचली अदालत को जो है प्रतिषेध करता है, है ना, हायर जुडिशरी जो है ये यहाँ पे कंफ्यूज कर दिया यूपीएससी की सरकारी अधिकारियों, ये वाला ये परमादेश वाली चीज़ें हैं, ये इसके लिए यहाँ पे नहीं। यहाँ पे देखोगे आप, वह राज्य का राज्यपाल, लास्ट ईयर सेम सवाल पूछा गया, राज्यपाल नहीं है राष्ट्रपति है यहाँ पे, ठीक है। और इस स्टेटमेंट में कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप एक स्टेट में एसटी हो इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरे में भी ऐसा हो, ये जरूरी नहीं, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे केवल दो स्टेटमेंट ठीक हो जाएगा, ठीक ही पूछा है। बजट वाला, अब ये यहाँ पे आप दोनों ये वाले ऑप्शन देखो आप प्रूफ टाइप में, है ना, ये अनुसूचित जाति वाला ये सेम सवाल मैंने करवा रखा है, राष्ट्रपति के परामर्श से करेगा या क्या करेगा। और यहाँ पे ये देखो मैंने कितनी बार बताया है कि जो बजट रखता है वो राष्ट्रपति के पॉइंट से रखता है, ना कि पीएम के पॉइंट से। यहाँ पे देखो आप, ठीक है, तो प्रधानमंत्री के पॉइंट से ऐसा कुछ भी नहीं, ये काट दो आप, और ये बिल्कुल सही है। और सेम ये सवाल मैंने ऑप्शन में यहाँ पे बना रखा है, ये देखो यहाँ पे आ, कोई भी अनुदान की मांग जो है नहीं की जाएगी। संसद मैंने ऑप्शन में जानबूझ के बच्चों के लिए डाला है और ऊपर सही आंसर लिखा हुआ है कि राष्ट्रपति के सिफारिश के बिना ऐसी चीजें नहीं की जाएंगी, है ना। ये सब टेस्ट से बच्चों ने खुद भेजे हैं कि सर इस तरह के सीधे सीधे सवाल जो हैं आपके मेंटोरशिप प्रोग्राम में थे। फिर यहाँ पे हम लोग देखेंगे जल्दी से आगे, ये तो आपको पता है कि हमारे जो एस जयशंकर है उनकी किताबें हैं, है ना। हालांकि यूपीएससी ऐसा पूछता नहीं है बट फिर भी चीज़ें पूछी। फिर जल्दी से यहाँ पे देखो, ये इसमें अगर आप तुर्की को छोड़ दें बाकी दोनों तो ठीक ऑप्शंस हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अर्जेंटीना में काफ़ी इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहा है, सूडान में दिक्कत है, तुर्की ने नाटो की सदस्यता छोड़ी नहीं है, न्यूज़ में रहा है, काफ़ी टकराव बना रहा है तुर्की का नाटो के साथ, बल्कि अब अभी तक सदस्यता को छोड़ा नहीं है उसने। तो यहाँ पे केवल दो युगम ही हैं जो पेयर्स हैं वो आपके ठीक हो पाएंगे। आगे जल्दी से देखते हैं, सुमेड, ये दोनों स्टेटमेंट ठीक है, ये एक्सप्लेन भी कर रहा है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप लोग इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे देखो लाल सागर में किसी भी रूप में बहुत कम वर्षण होता है, ये भी बात सही है, और बहुत कोई बड़ी नदी लाल सागर में रेड सी में जाती हुई आपको नहीं दिखेगी, तो ये भी स्टेटमेंट दोनों ठीक है। जल्दी से यहाँ पे देखेंगे, ये तो मैंने, मुझे लगता है पिछली क्लास किसी बच्चे की इन्वायरमेंट को लेकर हो रही थी, तभी भी मैंने बताया था कि सबसे ज़्यादा जो एमिशन होता है ना ये सल्फर डाइऑक्साइड का, तो ये जीवाश्म ईंधनों का उपयोग करने वाले विद्युत संयंत्र से होता है। कई बार इसको लेकर चर्चा हो चुकी है, तो आसान सा सवाल था अगर किसी ने किया हो। फिर यहाँ पे देखो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से पहले किसने किया था, तो ये भी एग्जांपल आप यहाँ पे देखो, ये देखो क्वेश्चन पूछ रखा है, सच्चिदानंद सिन्हा संविधान के स्थायी, जानबूझ के क्वेश्चन में ट्रैप किया है, लेकिन बच्चों ने यहाँ पे सही आंसर भी लिख रखा है अस्थायी अध्यक्ष, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो अगला सवाल देखेंगे हम लोग 1935 में, इसमें पहला तो ठीक है संघ बना रहे थे, दूसरे में थोड़ी सी दिक्कत कर दिया यूपीएससी, पता है क्यों? देखो यहाँ पे ना आप एक देखिएगा परिसंघीय वाला वर्ड जो है ये थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। रक्षा और विदेश संबंधी जो मामले हैं ना ये गवर्नर जनरल के पास थे, थोड़ा सा ध्यान से इस क्वेश्चन को पढ़ने की जरूरत है। तो पहला स्टेटमेंट तो इसमें ठीक है, सेकंड वाला स्टेटमेंट इसमें ठीक आपको नहीं मिलेगा। परिसंघीय का मतलब ये था कि जो स्ट्रक्चर बना रहे थे संघ का और केंद्र का और राज्य का, क्या उसमें नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं किया था, ये चीज सही नहीं है। यहाँ पे देखेंगे ये थोड़ा सा देखो, ये कल क्वेश्चन जल्दी में मैंने यहाँ पे भास की जगह भरत पढ़ लिया था, तो आप समझिएगा यहाँ पे भरत नहीं है भास है, तो भास की है किताब मध्यम व्यायोग, इसको याद रखेंगे भाई। फैक्चुअल चीजें हैं बट अब यूपीएससी पूछ रहा है तो आपको याद रखने की जरूरत है। इसमें जो सी आंसर है ये आपको देखेगा सरावस्तीवाद जो विनय है, ये ऐसे भिक्षु थे जिनके बारे में ये बात, ये सवाल पूछा गया है, ठीक है। थोड़ा सा एनसीईआरटी को बहुत अच्छे से आप लोगों को पढ़ने की जरूरत है। फिर यहाँ पे देखो यूनेस्को द्वारा जारी सूची में ये देखो यहाँ पे मैंने ये सवाल सेम टू सेम करवा रखा है और दोनों यहाँ पे देखेंगे आप, सेक्रेड होयसेल वाला जो है और शांति निकेतन है, ये दोनों ही आंसर जो है यहाँ पे आप देख सकते हो। एक और तीन जो है यहाँ पे आपको देखेगा, ये रानी की वाव 2014 में किया गया था और बोध गया लगभग 2002 के आसपास शामिल किया गया था। तो एक और तीन जो है आपको यहाँ पे ऑप्शन दो ही पेयर यहाँ पे सही दिखेंगे। फिर यहाँ पे ये तो मैंने मैं आपको बता चुका हूँ कि तीन सौ अड़सठ के माध्यम से ना कुछ भी कर सकती है, परिवर्तन कर सकती है, चेंज कर सकती है, खत्म कर सकती है संसद जो है ना, ये तीनों पावर इसके पास आपको देखने को मिलेंगे। हलवा सवाल थे, अब किसी ने कितना माइंड यूज किया है, मैं फिर से कह रहा हूं बहुत ट्रिकी सवाल थे यूपीएससी के। पॉलिटी आप कर रहे हो तो ईजी आपको लगेगा, बाकी सवालों में थोड़ी सी दिक्कत है। यहाँ पे देखो, देखो अब ये कॉमन सेंस का सवाल था, क्या कई बार बता चुका हूं, जापान तो आप जानते ही हैं कि वहां पे जो है यंग पॉपुलेशन कम हो रही है। इटली मैंने लास्ट ईयर कई बार बताया करंट अफेयर में कि इटली ना एक ऑफर दे रहा है कि आओ आप यहाँ पे रहो, बच्चे पैदा करो और हम आपको रहने के लिए घर, अदर अदर फैसिलिटीज भी देंगे। तो एक और दो आपका निकल गया, तो देखो कौन सा ऑप्शन है जिसमें एक और दो एक साथ, तो पहला ऑप्शन है, तो इसमें कोरिया अपने आप ही शामिल हो जाएगा। ठीक है, धन विधेयक के संबंध में ये कई बार बता चुका हूं। यहाँ पे देखो थोड़ा सा ट्रिकी है, 109 में ना प्रक्रिया है और धन विधेयक राज्यसभा में पुनर्स्थापित नहीं किया जा सकता, ये भी बात सही बात है, सिर्फ लोकसभा में आएगा। राज्यसभा या उसमें चेंज नहीं कर सकती, ये भी ठीक है। राज्यसभा द्वारा धन विधेयक के सुझाए संशोधन को लोकसभा मानना ही पड़ेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो एक दो तीन स्टेटमेंट जो है इसमें आपको एकदम सही देखने को मिलेंगे। फिर ये पे जो मैंने थोड़ा सा आपको बता रखा है, बच्चों ने भेजा था। अब देखो ये ना बहुत ही, मैं मतलब क्या बोलूँ, इतना ज़्यादा मतलब डीप में कौन याद रखता है। आप यहाँ पे देखो मैंने ये टेबल लगा तो दी है, बट आप याद कर लेना इसको। इस तरह के सवालों को ना पेपर में छोड़ देना चाहिए। ये इतना याद रखना बहुत मुश्किल है कि ब्रिगेडियर के पैरेलल कौन सा है वायुसेना में, नौसेना में कौन सा है। This is very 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 difficult और फैक्चुअल क्वेश्चन। इस तरह के सवालों को ही छोड़ना था आपको, मैंने लगा दिया है ताकि आपको दिक्कत ना हो कि इसका आंसर क्या है, बट इस तरह के सवालों से बचने का ही प्रयास करना चाहिए। देखो ये थोड़ा सा ना ट्रिकी सवाल है। यहाँ पे देखो आप, जो पूर्वोत्तर परिषद है ना, इसको लेकर यूपीएससी ने सवाल पूछा है कि किस तरह से मतलब कौन कौन इसमें शामिल होता है। तो राज्यपाल है और सीएम है और जो तीन मंत्री राष्ट्रपति करता है, ये ठीक है। अब कई लोगों को लग रहा है, देखो इसमें थोड़ा सा ना ट्रैप भी हो सकता है यूपीएससी का। देखो अध्यक्ष तो गृह मंत्री होता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। जितने भी रीजनल काउंसिल हैं, ये थोड़ा सा बताया जा रहा है कि राष्ट्रपति शायद इसका कोई और अध्यक्ष रखता है, ऐसा नहीं है, गृह मंत्री ही इसके अध्यक्ष होते हैं। लेकिन बात यह है क्या यूपीएससी ने अध्यक्ष के तौर पर कहा है? अगर अध्यक्ष के तौर पर नहीं कहा है तो क्या सवाल का आंसर क्या होगा? तो मेरे हिसाब से इसका आंसर डी होना चाहिए। क्यों? क्योंकि चारों जो हैं वो इस काउंसिल में शामिल होते हैं। अब देखो यहाँ पे यूपीएससी ने कहा है कि निम्नलिखित में से किन किन सदस्यों को शामिल किया गया है, तो सदस्य अगर देखें तो एक दो तीन आंसर बन रहा है, लेकिन अगर पूरा इसके अंदर देखें क्या क्या शामिल होता है तो भारत का गृह मंत्री भी होता है। तो देखो सी और ये जो है आपका ए और डी में से आंसर बन सकता है। अब डिपेंड करता है कि यूपीएससी ने इस क्वेश्चन को किस तरीके से लिया है, है ना। अगर आप अगर यूपीएससी सिर्फ सदस्य चाहता है तब तो आपके अंदर ये तीन ऑप्शन ही आएंगे। अगर यूपीएससी अध्यक्ष समेत चाहता है कि कौन कौन लोग शामिल होते हैं इस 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 परिषद में, इसीलिए यहाँ पे थोड़ा सा यूपीएससी ना इस तरह की चीज़ों में दिक्कत कर देता है। एकदम क्लियर चीज़ें रखनी चाहिए ताकि बच्चा डील करने में प्रॉब्लम ना हो। तो ए और डी में से आंसर दोनों हो सकते हैं, सदस्य रहेगा तो ए आंसर रहेगा, वरना डी आंसर रहेगा। तो इसको थोड़ा सा होल्ड पे आप रख लीजिएगा इस क्वेश्चन को।
फिर यहाँ पे देखें अगर हम लोग यूएसए, ये दोनों स्टेटमेंट ठीक है। पहली बात तो ये है कि यूएसए जो है अगर मान लो चूक कर जाता है ऋण पे, बड़ा न्यूज़ में रहा था लास्ट ईयर है ना कि यूएसए की लिमिट खत्म होने वाली है, इस तरह से बड़ा करंट अफेयर में था। तो हाँ, तो कोई भी अब आप एक चीज़ सोच के देखो, कोई भी देश अगर चूक कर जाएगा, डिफॉल्ट कर जाएगा, तो क्या आप उससे दावे कर पाओगे? नहीं कर पाओगे ना। इसमें तो नॉर्मल सी चीज़ है। और सेकंड चीज़ बड़ी बहुत अच्छी चीज़ है, ये एक्स्ट्रा यूपीएससी नॉलेज के तौर पर पूछा है, यूएसए का जो ऋण है ना, सरकार का ऋण है, कोई हार्ड परिसंपत्ति से परिस-, समर्थित नहीं होता है, ये इसमें सिर्फ सरकार का ट्रस्ट है, ठीक है। तो ये देखना होगा कि ये हंड्रेड परसेंट इसका आंसर जो है ए है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो ये सवाल थोड़ा सा यूपीएससी ने डीप में जाके इकोनॉमी में पूछा है, ठीक है। एक सामूहिक उधार बहु उधारदाताओं के मध्य चूक का एक जोखिम बढ़ाता है और सामूहिक एक नियत राशि निधि हो सकता है, किंतु ऋण व्यवस्था क्रेडिट लाइन नहीं हो सकता। इसमें ये सेकंड ऑप्शन गलत है, ठीक है, क्रेडिट लाइन वाला भी इसमें इन्वॉल्व होगा, पहला वाला ठीक है। तो एक गलत हो जाता है ना, तब दूसरा तो अपने आप में ही सही हो जाता है, ठीक है। तो ये सी आंसर इसका आपको देखने को मिलेगा, इसके अंदर भी प्रॉब्लम नहीं है, सी आंसर पे टिक कर रहे हैं यहाँ पे देखिएगा। आगे देखो ये वाला मैंने लगा दिया है। आगे देखो डिजिटल रुपए के संबंध में अब सिर्फ तीसरा ऑप्शन पढ़ लो आप, बाकी कुछ और पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। ये अपने डिजाइन से ही मुद्रास्फीति के विरुद्ध बीमाकृत है, ऐसा होता है क्या कुछ? ऐसा कुछ भी नहीं। तो एक दो चार ऑप्शन अगर आप देख रहे होंगे कहीं पे तो वो आपको दिखेगा, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। नायपुत शब्द जो था ये महावीर जैन के लिए यूज किया जाता था, बाकी दोनों शब्द जो हैं वो आपको महात्मा बुद्ध के लिए इस्तेमाल किए हुए दिखेंगे। यहाँ पे देखो चंद्रकेतुगढ़, अगर किसी बच्चे को पता हो, मैंने मैपिंग में भी करवाया है, ये वेस्ट बंगाल में है, ठीक है। तो हिस्ट्री की मैपिंग जिन बच्चों को करवाई गई है वो जानते हैं कि ये वेस्ट बंगाल में है, ये उड़ीसा में नहीं है, तो पहला कट जाएगा। इनामगाम को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं है, महाराष्ट्र में है। मंगडू केरला में है, इसमें ये महापाषाण स्थल है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। सालीहुंडम आंध्र प्रदेश में तो है, बट यहाँ पे ना शैलकृत गुफा मंदिर नहीं है, ये थोड़ा सा महात्मा बुद्ध को लेकर वहाँ पे कोई मोन्यूमेंट मिला है, इसलिए थोड़ा सा इसको सवाल पूछा गया है, ठीक है। तो दो और तीन आंसर ऑप्शन जो है इसमें पूछे गए हैं। थोड़ा सा हिस्ट्री डिफिकल्ट पूछी है, लेकिन आप देख सकते हैं कि इस तरह के सवाल आते हैं मैपिंग को लेकर, हिस्ट्री को लेकर। आगे देखो, इसमें तो आपको पता ही है कृष्णदेव राय ऑप्शन है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर कार्नवालिस को लेकर सवाल पूछा गया है कि राजस्व संग्रह के रैयतवाड़ी बंदोबस्त के तहत अगर फसल खराब होती थी तो क्या छूट मिलती थी? ऐसा देख क्या लगता है आपको कि ऐसा इतने किसान दयावान हो जाएंगे? नहीं। बंगाल स्थायी बंदोबस्त के तहत, ये तो कितनी बार बता चुका हूं सूर्यास्त कानून, कि अगर आप एक निश्चित टाइम पीरियड तक राजस्व जमा नहीं करते हैं तो क्या होगा, उनकी जो जमींदारी है वो नीलाम कर दी जाएगी, ठीक है। ये थोड़ा सा घर पे चीज़ें नहीं है इसलिए लिखने में यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है। जल्दी से देखेंगे, उपनिषदों में कोई नीति कथा नहीं है, ये हो सकता है क्या ऐसा? बहुत जरूरी है ये है। उपनिषदों की रचना पुराणों से भी पहले हुई थी, ये बिल्कुल ठीक है, पुराण बहुत बाद में लिखे गए हैं, उपनिषदों की रचना काफी पहले हो गई थी, तो सेकंड स्टेटमेंट इसमें आपका ठीक है।
भारत इंटरनेशनल ग्रेन काउंसिल का सदस्य है और चावल और गेहूं का निर्यात या आयात करने के लिए किसी देश को इसका सदस्य होना आवश्यक है। तो सेकंड स्टेटमेंट गलत है, पहला वाला स्टेटमेंट ठीक है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं। यूनेस्को में कौन? गरबा, ठीक है, लेटेस्ट गरबा शामिल किया गया है। यहाँ पे देखेंगे दिसंबर तक कितने, तो चार, कितनी बार बता चुका हूं ये, 1953, 62, 72 और उसके बाद 2002 में। तो ये कई चार बार अभी तक जो है परिसीमन डीलिमिटेशन कमीशन जो है गठित किए जा चुके हैं। कॉमन सेंस का सवाल था, अगर जिन बच्चों ने क्लास की है उनको प्रॉब्लम नहीं। ये वाला सवाल देखो, यहाँ पे देखो, मैंने सेम सवाल ये कोंकणी और मणिपुरी को लेकर पूछ रखा है, बच्चों ने भेज भी रखा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे तो इसमें अगर हम लोग मैथिली को छोड़ दें तो एक दो तीन ऑप्शन आपको इसमें एकदम करेक्ट दिखेगा। यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा कर दिया है, सोशलिस्ट पार्टी जो है आचार्य नरेंद्र देव और स्वतंत्र पार्टी सी राजगोपालाचारी, बाकी दोनों ठीक हैं भाई, है ना। जनसंघ वाला ठीक है और कांग्रेस फॉर डेमोक्रेसी जगजीवन राम है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। ये तीनों स्टेटमेंट ठीक है, एकदम फैक्चुअल डाटा है, इसमें क्या समझाएं अब आपको, लिखा हुआ है यही सब चीज़ें संविधान में। तो थोड़ा सा यूपीएससी ने ये भी हिंट कर दिया है कि भाग वगैरह थोड़ा सा आपको याद करने होंगे, किस भाग में क्या क्या चीज़ें हैं, है ना। तो पता नहीं यूपीएससी फैक्चुअल तरफ थोड़ा सा टिल्ट होता हुआ दिख रहा है। इसमें ये तीसरा ऑप्शन सही है, अंतर्राज्यीय जो संगरोध है संघ सूची के अधीन एक संघ विषय है। बाकी ऑप्शन भी जो हैं आपको मैं एक्सप्लेन कर देता, बट समय के चलते हैं, ये राज्य सूची में नहीं है, ये संघ सूची में है। ये तो कितनी बार बता चुका हूँ और रिपीटेड सवाल है, बार बार यूपीएससी ने पूछा है प्राइवेसी कहाँ पे है, ठीक है। ये सेम सवाल मैं हम सवाल में पूछ चुके हैं। अच्छा देखो इस सवाल को देखो, सीडीएस को लेकर जो पूछा है, तीनों सेवा प्रधानों या सर्विस चीफ पर सैन्य कमान का प्रयोग, ये ऐसा करेंगे क्या? सीडीएस इतनी बड़ी पावर यूज नहीं कर सकता है, तो फिर क्या है, बाकी दोनों चीजें ठीक है। सीडीएस कमेटी के स्थायी अध्यक्ष होते हैं, सभी तीनों सेवाओं के विषयों पर रक्षा मंत्री के प्रधान सैनिक सलाहकार होते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। ये ऑपरेशन सद्भावना है, ये थोड़ा सा पुरानी चीज़ें हैं बट यूपीएससी ने पूछा है तो आपको सारे ऑपरेशंस भी याद रखने होंगे। सबसे लंबी सीमा कनाडा और अमेरिका के साथ है, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए। चिली और अर्जेंटीना के बीच पाँच हज़ार और इधर लगभग आप देखोगे तो अट्ठासी सौ किलोमीटर के आसपास की सीमा आपको देखने को मिलेगी। लोकसभा की आचार समिति में ये सेकंड स्टेटमेंट आप कट कर दो, केवल कोई लोकसभा का सदस्य ही किसी लोकसभा के अनैतिक आचरण से संबंधित शिकायत कर सकता है, ऐसा नहीं है, कोई भी कर सकता है, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट कट कर दो, एक और तीन आपको यहाँ पे सही देखने को मिलेगा। फिर देखो ये प्रजनन दर बता रहा था कि लास्ट वीक का ही शायद करंट अफेयर था, उससे भी पहले मैंने कई बार ये आया है, लेसन की रिपोर्ट आई है दो तीन बार, उसके अंदर ये कहा गया है कि भारत की जो प्रजनन दर है ना वो दो पॉइंट एक से भी कम हो रही है, ठीक है, दो पॉइंट एक से भी कम हो रही है। क्या होता है कि एक महिला की गर्भधारणा आयु जितनी भी होती है उस टाइम पीरियड में वो कितने बच्चों को जन्म देती है, इसको एक निकाल के हम लोग थोड़ा निकालते हैं। ये वाला स्टेटमेंट जो है कि जो एनबीएफसी जो है वो सी आर, सी, रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट का फायदा उठा सकती है, ऐसा कुछ भी नहीं।
है ना। बाकी दोनों स्टेटमेंट ठीक है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम आपका नहीं है। दो और तीन जो स्टेटमेंट है ये एकदम सही है। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में निवेश कर सकते हैं, विदेशी संस्थागत में, ये तो बिल्कुल इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और शेयर बाजार के लिए पृथक व्यापारिक मंच प्रदान कर सकते हैं, ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म, इसमें भी कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ पे देखो आप, ये भी मैंने बताया है कि एक दो तीन तीनों ही आएंगे, ये लिखवा भी चुका हूँ नोट्स में। कौन कर सकता है स्टॉक मार्केट वगैरह में इन्वेस्टमेंट, तो बीमा कंपनियां, पेंशन, है ना, और रिटेल ट्रेडर वगैरह जो निवेशक हैं ये भी इन्वेस्टर कर सकते हैं इसमें। एक चीज कॉमन सेंस से सोच के देखो, मोटर वाहन जो हैं क्या वो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में शामिल किए जाएंगे? मोटर वाहन, तो सेकंड को कट कर दो, तो एक और तीन दोनों आपको इसके अंदर दिखेंगे। इसको बोलते हैं करेंसी स्वैप, ठीक है, करेंसी मुद्रा की हेरफेर करते हैं। और कई बार क्लास में मैं ये बताया हूं, जैसे हम लोग कर लेते हैं, जैसे हम लोगों ने श्रीलंका के साथ किया, हम लोगों ने जापान के साथ एक टाइम पे किया था। उसका मतलब ये होता है कि हम कभी भी अगर हमें ज़रूरत पड़ेगी ना, हम जापान से कुछ एक निश्चित डॉलर ले सकते हैं। अगर अगर जापान को ज़रूरत पड़ेगी तो वो हमसे कुछ समय बाद कभी भी उसको ज़रूरत पड़े तो कुछ डॉलर वो ले सकता है, है ना। तो इसके लिए एक समझौता कर देते हैं, उसको बोलते हैं करेंसी स्वैप। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक और तीन जो है आपके ऑप्शन इसमें सही दिखेंगे। फिर देखो यहाँ पे ये कल ही बताया था, देखो ये वाला भी एक सवाल मुझे अभी भी इसमें दिक्कत लग रही है। देखो डेयरी फार्मिंग और कपड़ा बुनाई, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, और खनिज की खोज ये तो काट दोगे, तृतीयक में नहीं आएगा। कृषि उत्पाद का भंडारण जो है, अब देखो ये जो भंडारण और प्रसंस्करण अगर होता तो ये आता सेकेंडरी में, बट सिर्फ भंडारण है तो ये मतलब इसको लेकर थोड़ा सा इशू बना हुआ है, अभी भी यूपीएससी एग्जाम क्लियर नहीं किया है। तो मेरे हिसाब से इसका आंसर केवल दो है, ठीक है। फर्स्ट वाला जो है ये प्राथमिक के अंदर ही आना चाहिए, बाकी ये चारों आएंगे, है ना। अगर संधारणीय विमानन ईंधन आपको इस्तेमाल करना है तो उसके लिए इन चारों का इस्तेमाल आप कर सकते हो। मैंने कल भी बताया था कि एक दो चार ऑप्शन तो आप इजीली ट्रिक कर लोगे। एक दो चार कौन से ऑप्शन में है? सिर्फ इसी में, सी में ही, ठीक है। सी में देखोगे तो एक दो चार आपको दिखेगा, बाकी कहीं पे भी दिखेगा नहीं। तो इन चारों का इस्तेमाल आप कर सकते हो। फिर यहाँ पे देखो वर्किंग कैपिटल अलग से लिखवा चुका हूं इकोनॉमी की क्लास में। डेली रूटीन के लिए जो कैपिटल आप यूज करते हो, कंपनी इस्तेमाल करती है, उसको बोलते हैं कार्यशील पूंजी। तो किसान का हल आएगा क्या इसमें? नहीं आएगा, पहला काटो, ठीक है। दूसरा कंप्यूटर, स्थिर पूंजी, इसमें कोई दिक्कत नहीं, ये फिक्स्ड कैपिटल है। बुनकर द्वारा प्रयोग किया जाने वाला सूत स्थिर पूंजी है, ये भी गलत हो जाएगा, ये वर्किंग कैपिटल में आएगा। पेट्रोल कार्यशील पूंजी है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो दो ऑप्शन आपको यहाँ पे एकदम कलेक्ट दिखेंगे। किसान का हल जो है ये गलत हो जाएगा, कंप्यूटर और दो और चार जो एकदम सही ऑप्शन है, किसान का हल जो है ये आएगा आपका फिक्स्ड कैपिटल में, और बुनकर द्वारा प्रयोग किया जाने वाला जो सूत है वो वर्किंग कैपिटल के तौर पर आएगा, डेली लेने जाना पड़ता होगा, ठीक है। ये मेटावर्स है, इसमें तो कोई दिक्कत आपको होगी नहीं। यहाँ पे देखोगे आप विदेशी बैंकों को लेकर यूपीएससी ने एक सवाल पूछा है। ये कह रहे हैं कि भाई इनको जो है ना न्यूनतम कैपिटल बनाकर रखने की जरूरत नहीं है, ऐसा हो सकता है क्या?
मतलब इतनी बड़ी छूट दे देगा विदेशी बैंकों को आरबीआई कि आप भाई रिस्क के लिए कोई न्यूनतम पूंजी की आपको जरूरत ही नहीं है, है ना, बैंकिंग सब, तो ये वाला गलत है। सेकंड वाला ठीक है कि 50% ना, भारतीय नागरिक आपके जो है बोर्ड के सदस्य होने चाहिए। थोड़ा सा डीप में जा रहा है इकोनॉमी में भी यूपीएससी टाइम के साथ। फिर यहाँ पे देखो सीएसआर कितनी बार करा चुका हूँ। पहली चीज़, अगर कोई सीएसआर पे आप पैसा खर्च करते हो और उससे सिर्फ कंपनी को ही फायदा हो रहा है तो उसको सीएसआर में शामिल नहीं करेंगे। और दूसरा ये तो मतलब पहला वाला एकदम सही है, ठीक है, पहला वाला स्टेटमेंट एकदम ठीक है। सेकंड वाला सीएसआर को लेकर बताया नहीं गया, ऐसा भी कुछ नहीं है। दो परसेंट जो है अगर आप देखेंगे, मैं बता चुका हूं कि एवरेज नेट प्रॉफिट का है, तो सेकंड गलत हो जाएगा, केवल एक ही इसका आंसर दिखेगा। ठीक है, आप मेरी एक्सप्लेनेशन पे फोकस करिएगा, कई बार ऑप्शन ऊपर नीचे हो जाता है तो उसमें फंसना नहीं है, एक्सप्लेनेशन पे फोकस करो कौन सी चीज़ पे सही है कौन सा गलत है। तो यहाँ पे देखेंगे ये विखंडन रिएक्टर नहीं है, ठीक है, तो पहला इसमें कट जाएगा और दो और तीन जो है ये आपका सही दिखेगा, ये परमाणु में आता है वर्ड, ठीक है, तो ये समस्थानिक जो है ये ये थोड़ा सा अलग वाली चीज है, ये इसके अंदर विखंडन नहीं होता है, तो दो और तीन इसमें सही आंसर आपको देखने को मिलेगा। इसमें पहला वाला गलत हो जाएगा। वृहद तारे वामन तारे की तुलना में अधिक समय तक अस्तित्व में बने रहते हैं, उल्टा है, ठीक है, तो एक गलत हो गया, फिर से आंसर निकाल लो, एक गलत, दूसरा जो है सही है। फिर यहाँ पे चलो आप, तो ये नाइट्रिस नाइट्रिक ऑक्साइड है जो आपके मानव शरीर में संश्लेषित होता है और रक्त वाहिकाओं को विस्फारित करता है। तो इसका तो काफ़ी सारे बच्चों को बेसिक साइंस वाला क्वेश्चन है, तो आपको बायो वाला तो आपको अच्छे से पता होगा, अगर नहीं पता है तो थोड़ा सा साइंस की एनसीईआरटी पे भी काम करना होगा। फिर यहाँ देखो कि कौन सी चीज़ें हैं जिसके लिए हम लोग रडार का यूज़ कर सकते हैं। हालांकि बहुत डीप का सवाल है बट कॉमन सेंस से कर सकते हो। विमान पतनों या विमानों में यात्रियों के पास मौजूद पदार्थों की नारकोटिक्स अगर ड्रग्स वगैरह है उसकी पहचान के लिए नहीं, ये एक्सरे वगैरह के माध्यम से, मशीनों के माध्यम से होता है, ये इसके लिए रडार यूज़ नहीं होती, बाकी दोनों के लिए रडार यूज हो सकती है। वर्षण कितना हुआ है उसको चेक कर सकते हो, पशुओं के प्रवास पर नजर रखना, ट्रैकिंग रखना, लेके जा रहे हैं माइग्रेशन को लेकर तो उस पर भी हो सकता है। तो इसमें केवल दो में हम यूज़ कर सकते हैं। तो क्वेश्चन आसान नहीं है, जो लोग कह रहे हैं ना कि पेपर आसान है, आसान वगैरह कुछ नहीं है। कट ऑफ में भी चीज़ें मुझे उतना ज़्यादा लग नहीं रहा है, कल थोड़ा सा हमने बोला था, बट अब जो है पेपर को पूरा डिटेल में पढ़ने के बाद लास्ट में हम थोड़ा कट ऑफ के बारे में भी बात कर लेंगे। इनमें से कोई भी नहीं है भाई। जैसे राफेल है ना, राफेल ये चार पॉइंट पाँच जनरेशन वाला है, फोर पॉइंट फाइव, और जो तेजस है ये फोर्थ वाला है, फोर्थ जनरेशन वाला। तो मिग ट्वेंटी नाइन तो कितनी बारी क्लास में बता चुका हूँ, बहुत पुराना है, है ना, अभिनंदन वाला केस याद होगा आप लोगों को, तब भी मैंने डिस्कस किया था। तो इसमें कोई भी नहीं आएगा भाई। फिर यहाँ पे देखो कितने हाई किसमें किसमें हाइड्रोजल का इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो ये मुझे लगता है तीनों, जो तीसरा वाला है ना इसमें इंडस्ट्री वाला, ये वाला अगर आप कट कर दोगे तो इसमें एक और दो आंसर थोड़ा सा देखने को मिलेगा, थर्ड वाला इसमें गलत है। फिर उसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पे देखें, ये हम लोगों ने कल भी बात की थी शायद, अगर करंट अफेयर में आप लोग आए होंगे तो आपने सुना होगा कि जो फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक वाला है ना सीन, इसमें जो बाय प्रोडक्ट बचता है, एक सेकंड आप होल्ड करिएगा, ठीक है, इसके अंदर अगर हम लोग देखें कि जो ये हाइड्रोजन द्वारा चालित फ्यूल सेल होते हैं ना, इसमें बायोट्रैक बायो प्रोडक्ट अगर कोई बचता है, वेस्ट अगर कुछ चीज़ बचता है ना, तो ये बचता है आपका जलवाष्प, तो इसमें दिक्कत नहीं है। और ये वाला जो है pump storage hydro power current affair का रहा है, काफ़ी डिफिकल्ट चीज़ें हैं लेकिन करना है। दीर्घावधि ऊर्जा भंडारण के लिए लंबे समय तक अगर आपको ऊर्जा को भंडारित करके रखना है उसके लिए इसका इस्तेमाल होता है। फिर मेम्ब्रेन बायो रिएक्टर, ये तो पिछले साल भी करंट अफेयर में था। अपशिष्ट जल शोधन तकनीक है ये, ठीक है, वेस्ट वाटर को ट्रीट करने की तकनीक है, तो इसका आंसर भी आप देख सकते हो। और यहाँ पे ये मनी मार्केट का इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये मनी मार्केट का आपको चीज़ें देखने को मिलेंगी, ठीक है। इंग्लिश में पढ़ोगे उसको ज़्यादा आसान होगा। यहाँ पे देखो, अच्छा देखो, क्या हमने क्लास में ग्रीन फील्ड परियोजनाओं के बारे में बात नहीं की है? क्या बताया था मैंने? एक टर्म था ब्राउन फील्ड, एक टर्म था ग्रीन फील्ड। ग्रीन फील्ड जो नई परियोजनाएं शुरू होती हैं और ब्राउन फील्ड का मतलब जो ऑलरेडी चल रही हैं। तो इनमें से ग्रीन फील्ड कौन कौन सी हैं? हालांकि ये वही है, फैक्चुअल चीज़ें ज़्यादा यूपीएससी इस बार पूछा है, इन दोनों को सही कर लो आप। विजयवाड़ा बहुत लंबे समय से, दशकों से चल रही, तो ये इसमें शामिल नहीं होगी। तो एक और दो ऑप्शन जो है ए में आपका सही होगा। इसमें जल वाष्प के संदर्भ में क्या की चीज़ है? यह एक गैस है जिसकी मात्रा ऊंचाई के साथ घटती है, ये बिल्कुल सही है। ध्रुवों पर इसका प्रतिशत अधिकतम, ये ऐसा कुछ भी नहीं है, ध्रुवों पर तो बर्फ पाई जाती है, वहां पे जलवाष्प कहां पे देखने को मिलेगा आपको। फिर यहाँ पे देखो, अच्छा इस क्वेश्चन में ना थोड़ा सा यहाँ पे समझेगा, ये इसका डी आंसर है, ठीक है, क्योंकि ये जो रेंज है ना, ये वार्षिक और दैनिक सीमा वाली, और जो मतलब अस्थिरता यहाँ पे देखेंगे ना थोड़ा सा, तो इक्वेटर में ढाई सौ से ज़्यादा की बारिश देखने को मिलेगी आप, बट इन्होंने यहाँ पे 50 सेंटीमीटर से 250 सेंटीमीटर के बीच में रखा है, तो इसका आंसर डी आपको देखने को मिलेगा। समुद्र पश्चिम तटीय तटीय जलवायु जो है वो इसका आंसर है। अब यहाँ पे देखो कोरियोलिस बल के संदर्भ में यह पवन वेग की वृद्धि के साथ बढ़ता है, ये बिल्कुल सही बात है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है और इक्वेटर पर बिल्कुल सही बात है, इक्वेटर पर जीरो होता है और ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है, तो एक और दो आंसर इसमें सही होंगे। ये थोड़ा सा अच्छा सवाल यूपीएससी ने पूछा है कि इक्कीस जून की कहानी क्या होगी, तो अगर आप देखेंगे तो भूमध्य रेखा तो इसमें आएगा नहीं, क्योंकि इसमें तो आ, मतलब पूरा साल ही आपको 12 घंटे से ज़्यादा का दिन और वो देखने को मिलता है, तो इसमें, और अगर कर्क रेखा और मकर रेखा दोनों एक साथ नहीं आएंगे, ठीक है, तो मकर रेखा की तरफ तो मतलब सूर्य नहीं होता है, कर्क रेखा की तरफ सूर्य उस समय पे होता है, तो ये, और यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना तो 24 घंटे तक प्रकाश आर्कटिक पर देखने को मिलता है, तो इसका आंसर होगा दो और चार, ठीक है। और ये वाला जो आंसर है ये मैंने शायद लास्ट ईयर डिस्कस किया था कि पीठ भूमि सबसे ज्यादा कहाँ पे है, ये कॉन्गो बेसिन वाला इसका आंसर ठीक होगा, बाकी सब चीजें देखने की भी जरूरत नहीं है। फिर यहाँ पे देखो कि ये जो है परफ्लूओरोएल्किल और ये वाला जो है चीज़ें, पीएफए के बारे में एक सवाल पूछा गया है कि ये पैकेजिंग सामग्रियों में पाए जाते हैं, ये आसानी से बायोडिग्रेड नहीं होते हैं, ये तीनों चीज़ें जो हैं इसके बारे में सही। डिफिकल्ट सवाल होता है ना जो एनवायरनमेंट को लेकर, उसके आंसर डी ही ज़्यादा आए हैं इस बार।
इसमें अगर आप दीमक को काट दो बाकी सब मिलेगा। इस तरह के सवालों को छोड़ देना चाहिए, मेरा मानना ये है ना। इतना ज़्यादा डीप में याद रखना चीज़ों को बड़ा मुश्किल है। इसमें सिर्फ एक दीमक कटेगा, बाकी चार ऑप्शन आएंगे। मुझे लगता है यूपीएससी को चार ऑप्शन ही नहीं देना चाहिए था, मतलब दीमक वाला ऑप्शन ही नहीं रखना चाहिए था, बाकी सब रखना चाहिए था। फिर यहाँ पे देखो इनमें से कौन जो है मटर कुल की प्रजातियां हैं, तो ये भी तीनों आंसर आ जाएंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं। ये वाला सवाल मैं आपको कह रहा था कि हो सकता है यूपीएससी इसको डिलीट करे। आप, आप कहोगे क्यों सर? देखो अभी जो दो हज़ार बहत्तर का अधिनियम है ना, उसमें संशोधन जब तक नहीं किया था ना तब तक तो वर्मिन जो जानवर होते थे, वर्मिन वो जिसको मारने की आज़ादी होती है, है ना, जंगली हो जाता है उसको मारने की परमिशन दे दी जाती है। तो यहाँ पे देखेंगे तब तक तो ये था, बट अब जो है इसको चेंज कर दिया गया और वर्मिन वाली लिस्ट ही निकाल दी गई है, तो ये वाला चीज़ है। तो उसके चलते कौन सा सही मानेगा यूपीएससी? पहले तो ये स्टेटमेंट सही था, बट अब ये स्टेटमेंट सही नहीं है। दूसरा, इंडियन फ्लाइंग फॉक्स अन्य जंतुओं का रक्त पीता है, ये एकदम गलत है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, है ना। वो घास वगैरह खाते हैं, पेड़ पौधों से चीज़ें खाते हैं, वैसे खून वाली चीज़ें नहीं। तो पहले में इसमें अगर आप अभी पूछोगे मुझसे कि क्या इसका आंसर है, तो सेकंड कट जाएगा एक सही, तो फिर ये वाला आंसर बनता है, ठीक है, और दूसरा ऑप्शन कोई बन नहीं रहा है, तो इसका अभी तक के लिए सी आंसर ही आप लोग मानेंगे। फिर आगे देखो, पार्थिव विकिरण की तुलना में कितनी बार बता चुका हूं, जो आती है ना किरण, उससे वातावरण को कोई नुकसान नहीं है, बट पृथ्वी से टकराने के बाद जब वापस जाती है ना, ये गर्म करती है। तो पहला क्या है, अधिक गर्म होता है आगामी, इससे ये गलत हो जाएगा, एक गलत हो गया तो आंसर निकल गया, वही चीज़ है। देखो कितने सारे सवाल ऐसे ही निकाल दिए हैं हम लोगों ने, है ना। फिर यहाँ पे देखो, इक्वेटर पर क्षोभ मंडल की मोटाई ध्रुवों की तुलना में बहुत अधिक है, ये भी मैंने बात की है क्लासेस में। क्षोभ मंडल 16 किलोमीटर तक होता है इक्वेटर पर, और वहां पे देखोगे लगभग 8 किलोमीटर दिखेगा आपको ध्रुवों पर। और क्यों होता है उसका रीजन भी यहाँ पे क्या है कि संवहनीय धारा मतलब वायु हल्की होती है, ज़्यादा ऊपर तक जाती है, इसलिए वहां पर क्षोभ मंडल की मोटाई ज़्यादा होती है। इसमें कोई भी दिक्कत नहीं होना चाहिए, ये आंसर ये सब कुछ निकलता है भाई ज्वालामुखी के टाइम पे। जल्दी से इसको खींच लेते हैं। समताप रेखाएं महासागर के ऊपर उत्तर की ओर, और ये वाला ये वाला पहला आंसर तो इसमें ठीक है, सेकंड वाला क्यों कटेगा देखो, सोच के देखो, ये जो बात नहीं हो रही है गल्फ स्ट्रीम की, ये ठंडी धाराएं नहीं है, ये गर्म हैं, इसलिए ये पानी वहां पे ना जो उस उसको नॉर्मल कर देती है नॉर्थ सी में जाकर, ये गर्म धाराएं हैं ताकि वहां पे जो है ये समुद्री जहाज चल पाते हैं, वरना वहां तो बर्फ जम जाती। ये तो नॉर्मल सा न्यूज में रहती है ये चीज, ठीक है, तो इसका आंसर ए ही होगा। फिर यहाँ पे देखेंगे तो ये कोट डी आइवरे और घाना इसका आंसर है। कोको के उत्पादक देश कौन से हैं। फिर ये तो क्लास में एकदम सेम टू सेम करवा रखा हूँ, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। चट्टानों के अपक्षयों के कारणों में एक कारण वर्षा, अपक्षय समझते हो, टूटती रहती हैं चट्टानें, उसमें दो तरह से होता है, एक भौतिक और एक रासायनिक, है ना। भौतिक कैसे होता है, सीधे तौर पर अगर आप देखोगे बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है तो चट्टान टूट रही है, और रासायनिक वाला जब जो वर्षा का जल है जब वो खनिज पदार्थों के साथ क्रिया करता है तब जाके केमिकल स्तर पर ये चीज़ें होती हैं, तो रासायनिक अपक्षय तब देखने को मिलता है। और ये दोनों स्टेटमेंट ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड भी होती है इसमें और ऑक्सीजन भी होता है। तो अगर इसका आंसर अगर आप देखोगे कथन दो और तीन दोनों सही हैं तथा दोनों एक ही व्याख्या करते हैं, इसमें ए आंसर होगा। फिर यहाँ पे देखो आप, फिनलैंड बाल्टिक के साथ सीमा लगाता है, कोई दिक्कत नहीं है। जर्मनी लगाता है, नॉर्वे लगाता है, रूस का नॉर्थ सी के साथ कोई लेना देना नहीं है। तो केवल दो जो हैं इसमें आंसर आपको देखेंगे। अब देखो ये थोड़ा डीप में जाके सवाल पूछा है, धुआंधार मालवा क्षेत्र नहीं है, महाकौशल क्षेत्र आएगा यहाँ पे, है तो नर्मदा पर ही, पर ये क्षेत्र आएगा महाकौशल। मैं लिख नहीं पा रहा हूँ, आप लोग नोट कर लीजिएगा। ये हुंडू वाला जो है इसको छोटा नागपुर में है, स्वर्ण रेखा पर है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये ठीक है। और ये जिसको जोग भी कहते हैं, गेरसोपा को जोग भी कहते हैं, ये पश्चिमी घाट में है पर नेत्रावती पे नहीं है, नेत्रवती नदी पे नहीं है, ये शरावती पे है, है ना। तो ये एक और तीन गलत हो गए, केवल एक ही युगम इसमें सही है। फिर यहाँ पे देखो आप, मध्य एशिया में वॉजेस वॉसजेस है, वलित पर्वत है, ये बात तो ठीक है ये दोनों की, बट ये यूरोप में है, मध्य एशिया में नहीं है, तो पहला कट गया। फिर यूरोप में आल्प्स पर्वत है, वो ब्लॉक ब्लॉक नहीं है, ये वलित पर्वत है। तीसरा उत्तर अमेरिका अपलेशियन है, वलित है। दक्षिण अमेरिका एंडीज है, वलित पर्वत है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, तो केवल दो इसमें आपको देखने को मिलेंगे। फिर यहाँ पे देखोगे, ये देखो करंट अफेयर में कुछ दिन पहले ही चर्चा हुई थी सिकाडा, अगर आपको याद हो, मैंने सिर्फ इतना बोला था उसमें कि सिकाडा के अंदर जाने की जरूरत नहीं है, बस इतना याद रखो कि सिकाडा क्या है, ये इंसेक्ट है, ये कीट है, बाकी सब अगर आपको नहीं भी पता है तब भी दिक्कत नहीं है, है ना। जिन बच्चों ने किया है उनके नोट्स में लिखा भी हुआ है ये सब चीज़ें। अच्छा, च्युइंगम क्या है, प्रदूषण है, बिल्कुल प्लास्टिक वगैरह इसमें होता है, इसके चलते ये नुकसानदायक होती है, तो एक और दो इसमें ठीक है और एक्सप्लेन भी कर रहा है। फिर यहाँ पे देखेंगे हम लोग, ये ब्राजील, ये थोड़ा सा सवाल जो है अलग चला गया है। ब्राजील में ये वाला इंडी नहीं है, अगर आप देखेंगे तो ये आपको देखने को मिलेगा मेडागास्कर में, तो पहला आंसर गलत, इसमें तीनों ही गलत है, यहीं पे कट कर देता हूं। इंडोनेशिया में एल्क देखने को नहीं मिलेगा, ये नॉर्थ अमेरिका साइड में, यूरोप में देखने को मिलेगा, इवन एशिया में, बट इंडोनेशिया की तरफ आपको ये देखने को नहीं मिलेगा। मेडागास्कर में बोनोबो है। अच्छा ये क्या होते हैं, ये पहला वाला तो एक लंगूर टाइप है, दूसरा वाला अगर आप देखेंगे बारासिंगा को बोल रहे हैं, तीसरा वाला मेडागास्कर में जो बोनोबो है ये चिंपेंजी टाइप का है, ये आपको ना आ, मिलेगा आ, आ, जो आपका अफ्रीका का एक देश है कांगो, उसके अंदर ये देखने को मिलेगा। तो ये तीनों जो हैं इसमें <coughs> सही नहीं, तो इसका आंसर डी है। विश्व शौचालय संगठन, ये पहली बात तो ये है कि ये नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, है ना, गैर लाभकारी संगठन है, यूएन से इसका कोई लेना देना नहीं है। सेकंड स्टेटमेंट ठीक है, और थर्ड वाला इसलिए गलत है, कभी भी देखिएगा एक गैर लाभकारी संगठन के पास इतनी पावर नहीं होती है कि वो बड़े स्तर पर निधि दे दे, तो यहाँ पे देखो ये फंडिंग नहीं देता है, ठीक है, तो एक और तीन इसमें कट जाएगा, सेकंड इसमें ठीक मिलेगा।
फिर यहाँ पे देखो जो शेर होता है ना उसका कोई विशेष प्रजनन ऋतु नहीं होती, बिल्कुल सही बात है, सारा साल कभी भी ब्रीडिंग कर सकते हैं ये। अधिकांश अन्य बड़ी बिल्लियों से भिन्न चीता दहाड़ता नहीं है, ये भी बात सही है, उसकी आवाज़ बड़ी अलग सी होती है, साइलेंट रहता है ये। और तीसरा वाला थोड़ा सा गलत है, ये आप पढ़ लेना स्टेटमेंट को, एक और दो इसमें सही आंसर है। फिर जल्दी से देखेंगे, वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है तो मैं चाहता हूँ जल्दी जल्दी इसको देख लिया जाए, थोड़े ही क्वेश्चन शायद बचे हैं, हो गया है। तो कौन सा एक सौ मिलियन किसानों का एक सही विवरण है, ये नेट शून्य कार्बन उत्सर्जन के रिलेटेड ये थोड़ा सा है, ऑप्शन ए ऑप्शन इसमें सही मिलेगा। और इसके अंदर वितरित ऊर्जा संसाधन वो बोलते हैं, किसको बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूटेड वाला, वो होता है जो एकदम नियरेस्ट होता है कंज्यूमर के, है ना, मतलब जो निकट है जिसको तुरंत वितरित किया जा सकता है। तो ये चारों ऑप्शन इसके अंदर आ जाएंगे। फिर यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो इसका आंसर अंजीर है। यहाँ पे देखेंगे तो आपको विषाक्त जातियां सब में ही हैं ये, ठीक है, इसका तीन का तीन आंसर आएगा। तितलियों में भी कुछ होती हैं, मछलियों में भी कुछ होती हैं, और लास्ट वाले मेंढक में भी ये देखने को मिलेगा आपको। और ये सवाल तो मैंने अभी कुछ दिन पहले ही कराया था। काजू जो है ये ब्राज़ील से लाया गया था, और पपीता जो है न्यू वर्ल्ड से हम लाए थे, रक्त चंदन जो है ये आपका आंध्र प्रदेश में मिलता है। तो केवल एक जो है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो ये कंप्लीट डिस्कशन था, मतलब एक दो सवालों को अगर छोड़ दें, ठीक है, और मैं कहता भी नहीं कि उनके आसरे अपनी कट ऑफ लगा के बैठ जाओ, है ना, अगर वो उसके अलावा बाकी सवाल को देखना है, ठीक है, तो एक दो सवालों को छोड़ दें तो यूपीएससी वेरी करेगा चीज़ें, यहाँ पे सवाल डिलीट भी हो सकते हैं वो, और आंसर्स भी थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकते हैं। बाकी लगभग लगभग मैंने चीज़ें आपके सामने रख दी हैं, तो थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। देखो पेपर ईजी नहीं था, मैं फिर से कह रहा हूँ, बहुत सारे सवाल हैं जिसको लेकर आपको बहुत ही ज़्यादा डीप नॉलेज होनी चाहिए। जब तक आप एक डिटेल तैयारी नहीं करते हैं, जब तक आपका कॉन्सेप्ट जो है वो तैयार नहीं होता है, तब तक यूपीएससी में आपको दिक्कत होगी, ठीक है। वो बात अलग है, मैंने पूरा पॉलिटी अगर आप देखेंगे तो जिन बच्चों ने मलुका IAS पे किया है या जिन बच्चों ने अलग से मेंटोरशिप में चीज़ें की हैं तो वो जानते होंगे कि वहाँ पे मतलब एज इट इज़ कंप्लीट आपको पॉलिटी में करवा चुका हूँ, कोई भी दिक्कत उसमें नहीं है, है ना। इवन इसके अलावा इकोनॉमी के सवाल हैं, दो तीन सवालों को अगर हम छोड़ दें जो डीप में चला गया है यूपीएससी, उस स्तर की चीज़ें हमें और अच्छे से कवर करनी होगी। दूसरा करंट अफेयर तो लगभग लगभग सारे ही सवाल उसमें रहे हैं, सारी चीज़ें आप देख सकते हो। हिस्ट्री की भी मैपिंग आप देखोगे, ज्योग्राफी की चीज़ें आपको सीधी देखने को मिलेंगी। यूनेस्को वाले दोनों सवाल मैंने अभी कुछ दिन पहले करवाए थे, दोनों सवाल जो हैं सीधे आंसर के फॉर्म में आपको देखने को मिले। जिन बच्चों को यूपीएससी के लिए एक कंप्लीट ऑफलाइन या ऑनलाइन मेंटोरशिप शुरू ज्वाइन करनी हो, है ना, मतलब हंड्रेड परसेंट रिजल्ट वाली चीज़ें इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगी। अगर आप उसमें ज्वाइन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया हुआ है, आप लोग उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। हम यहाँ पे भी वो नंबर लिख देते हैं, nine seven one eight one one two four eight four.
तो इस नंबर पे आप ज्वाइन कर सकते हो। डिले करोगे तो चीज़ें दिक्कत करेंगी। सी सेट हालांकि थोड़ा सा मैथ रीजनिंग ठीक ठाक पूछा है यूपीएससी, बट कई सारे बच्चों का फिर से लटक गया है क्योंकि कॉम्प्रिहेंशन थोड़ा सा ट्रिकी यूपीएससी ने पूछा है। ठीक है, जब तक आप एक कंप्लीट जो है गाइडेंस में चीज़ें नहीं करोगे तब तक प्रॉब्लम रहेगी। तो अगर आप चाहते हो कि आप बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करो अंडर कंप्लीट गाइडेंस, मतलब सभी के सभी सब्जेक्ट आप हमारे अंडर तैयार करना चाहते हो, तो आप मेंटोरशिप के लिए पता कर सकते हो क्या चीज़ें हैं, कब शुरू होने वाला है, क्या क्या किस तरह से क्लासेस रहेंगी, वो सारी चीज़ें आप इस नंबर पे कॉल करके डिटेल में ले सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।